राज्थान विधान सोभा के इस कार्योक्रम में उपस्तित राज्जपाल मान्यनेश्री कलराज मिश्राजी विधान सभाक्य अध्यक्त डाक्टर सीपी जसी जी उपस्तित सभी विधायकण वपूर्व विधायकण अन्य जनपत्ति निधीगण देवियों और सोजन सभी को नमस्कार मानों सनमानों और बलिदान सुरग राष्तान की धोरारी धत्ति रा निभासियोना ना घणी सुभाकावन आये कुछ बोलने से पहले में विधान सुभा के पपंधत्ति को में नमन करते हूं उनिस्सो बाउन में राष्तान विधान सुभा का गठन हुआ तोप से लेकर आज तोक इस विधान सुभा द्वारा एकहतर बोर्षों का गोरोप सली इत्यास रचा गया है इसके लिए में राज्यो की प्रबुध जन्ता को राज्योपाल महदोय को मुख्यो मंत्री महदोय को तोथा आप सभी विधायकों को हार दिख बधाई देती हूं इस अपसरफर में समस्त देशवासियों की और से राष्तान के सभी पूर्बुध राज्योपालों को मुख्यो मंत्रियों को विधान सभा अध्यक्यों और विधायकों के यगदान की स्मरोण कात्यों राष्तान के लिए ये विशेज गोरव की बात है कि बुर्तमान संदक संग्सत की दोनों सदोनों ने अध्यक्योता राश्तान विधान सभा के पूर्व विधायक को द्वारा की जा रही है उपराश्ट के रूप में राज्य सभा के अध्यक्ष श्री जगदीव धनकड़ जी तथा लक्सभा की अध्यक्ष्री ओम विल्लाजी राज्तान में विधान सभा सद्धास रह चुके है। संभिधान सभा द्वारा प्रत्यक राज्य में विधाई का किस्तापना सुनिश्चित की गई है। इस प्रकार सम्विधान की धारा 180 धारा बिधान सभाओं का गठन कारने का प्राभधान लागू हुआ जैसा कि इस सदन के सभी सदस्य जानते हैं सद्यानते के बाद 1948 में मश्य यूनियोन की स्थापना के साथ इस राज्यों के सरूप का निर्मान कार्या शुरू हुआ 1906 में स्टेट रियोर्गानेशन आठ के अनुसार राज्यों के पुनर गठन तो था अंत में आजमेर के रास्तान से बिलोई के साथ संपन्नों हुआ राज्यों के इस एकिकृत तो था व्यापक सरूपों के आधार पर विधान सभा का सरूप भी निर्धारी थुआ यद्धोपी पहली विधान सभा वर्ष 1922 में अस्तित्तों में थी सभी समाजीक वर गंतोथा भोगोली छेत्रों के विधायकों की उपस्तिती के कारण ये विधान सभा राष्थान के विविधोता का सुन्दर प्रतिविंग प्रस्तुत करती खेत्रपड के दुष्टी से राजबान देश का सब से बड़ा राज़े राष्थान में जेसलमर के मरुस्थल से लेकार सिरही के माउट अभू उधोईपूर की जीलों तोथा रोण धंबर के बनांचल में प्रकुर्ती की इंद्रधनुसी छिटा दिखाई देती है ये विधान सभाभवन राष्थान की पारंपरिक स्तापत्य कला का सुन्दर आधुनिक उधाहरण है जोईपूर को युनेस के दारा वाल्ड हेरिटेज सिटी का दर्जा दिया गिया है विशसक्यों का कहना है कि जोईपूर नगर की निर्माण योजोना वोईदिक स्तापत्य कलाप और आधारी थे जिसमें अन्यों सोहिलियों का भी सुन्दर समाविस किया गया है राष्थान के सिर्फोकार और करीगर बेजोड निर्माण कारियों और हेंडिक्राप के लिए जाने जाते है राष्थापती भवन की गणना विश्चो के सबसे प्रभाव साड़ी भवनों में की जाती है मैं आपके साथ ए साजा करना चाहती उन्यों कि राष्थापती भवन के निर्माण में लागे अधिकांस पत्थर राष्थान से ही गये थे राष्ट्रपति भवन के सुन्दन निर्माण में राष्टान के अनेक कारीगरों का परिश्रम और कोसल साम्मिल है जोईपूर कलम राष्ट्रपति भवन के प्रांगों की सभा बढ़ाता है इस तरह जोईपूर कलम के माजधम से राष्टान की छबी राष्ट्रपति भवन में आने वाली प्रतेक ब्यक्तियों तो था उहां रहने वाले कार्य करने वाले सभी लोगों के मनमस्तिसकों में बनी रहती है अथिति को देप्ता समझने की भारत्य भवना का बहुत अच्छा उदारो राष्टान के सने ही लोग प्रस्थूत करते हैं राश्तान में लक प्रियोगीत पाधारो उमारे देश में अभिव्यक्ति अतिती सत्कार को भावना को यहां के लोगों ने आपने बेवहार में भी धाला है राष्टान के लोगों के मधूर बेवार और प्रकुती तो था कोलाकृतियों के मनमहक आकर सण के कारौन देश-वीदेश के लोग यहां बार बार आना जाते हैं। देवियों और सोजनों, राष्तान के उद्ध्यों मी लोगों ने राज्य से और देश से बाहर जाकर बाणिजो और व्यापर की विपिन्न छेत्रों में आपनी प्रभाव सड़ी पेहंचान बनाए हैं। देवियों में राष्तान की परमप्रा बहुत मजभूती रही है। आज से लगभग पंदर सोबर सपहले राष्तान के खेत्रों में ही संस्कूत के महाकवी माघ ने सिसुपाल बद्ध नामोक स्रेष्ठ महाकाब्यों की रचना की थी। उनके काब्यों की तुलना महाकवी का ए scarf केल दश के काब्योंशे की जाति है कि लिए हिंदी का प्रत्रम को भी कोने का गोर घृृ राी जजाता दारे उनके द्वारा वर्दाईयस के जाता है। उनके द्वारा लिखीत प्रुथिवी राज रासो को हिंदी भासा का पहला काभ्यो माना जाता है। रास्तान की मिरावाई ने भोक्ति सहित्तो को अमुल्यो जगदान दिया है। महानता तथा लक्तांत्रिक भावनाप और आधारित राज्यो व्यवस्ता रास्तान की भावभुमिक में प्राचिन काल से ही विद्ध्यमान रही है। महाभारत में आधिवासी समुदायो के एसे गणतांत्र का उल्लेक मिलता है जो पांचुए स्वताब्धी तक अस्तित्तो में रहे थे। एसे गणतांत्र में रास्तान के उत्तोरी छेत्र में स्तापीत यधेय जनजाती का गणतांत्र सर्पतिक प्रसिध्ध है। सभीमान के लिए संगुरा करने की भावना राष्तान की धर्ती के लोगों में कुट-कुट कर भरी हुई है यही भावना राष्तान के गोरुपसली इतियास का आधार रही है यहां के बारे में बीरों ने जो द्धाओं ने जीन राजाओं के नेत्रुत्त में धर्ती को अपने रक्ष लाल कर दिया वे राजा भी आपनी लोगों से अथा प्रेम करते थे पृत्वी राज चोहान, राणा सांगा और राणा प्रताप महाराज रानाप्रताप जेसे बीरों और उनेक सनानियों का सर्य भारोत की बीर गाथाओं के सर्निम अध्धा है चित्तोड का बिजोईस्तम राष्ट्यो गोरव का एक जीवन्त प्रतिक है महाराज प्रताप के साथ कंधे से कंधा मिलाकार युद्ध कंणेवले बनबसी बीर यद्धा राना पुंजा भील के अमर बोलिदान की कहानी मेगवार्ड का बच्चा बच्चा जागता बीर बालक दुधा भील ने महाराणा प्रताप के आदर्शों का अनुसर्ण करते हुई आपने प्राण से समर्पित कर दिया था जोनजाती समुदाई के लोगों को एकता के सुत्रों में बांधरे के लिए मतिलाल तेजवान ने एकी अंदलन चलाया था जिसका उद्देश एक जूठो कार सोसोन के खिलाब संघर्ष कारना था सिखित समाज के समावसी सिख्था के प्रती संबेदन सिल बनाने के संघर्ष में आपने प्राणों की आहूती देने वाली दंगरपूर की बीर वाला कालिवाई के बिशोय में सभी देश वास्यों की जानकारी होने चाहिए समाई सुधारोक और महान स्वाधिनता सेनानी गविंद गुरुजी के असंख देश प्रेमी अलुयाई मानगर्न और संखर में बीर गोती को प्राप्थ हुआ राष्तान सहीत देश के अनेक छेत्र में गविंद गुरुजी का प्रभाप था मुझे प्रसंता है कि आजादी का अम्रुत महसब के उपलुपधी में हो रही कारियों के माजधम से देश बासियों को मानगोड धाम की गोरुब गाथा के बारे में अबगोड कराया जा रहा है जनलजातियों सहीत राष्तान के सभी समुधायों के लोगों ने देश प्रेम के अनुपों उधारन प्रस्तूत किये मैंने बिधान सभा में इस विश्वय पर थोड़े बिश्तार में जाकार इसलिए बात कर रही हूं कि हमारे स्वाधिनोता संग्राम के आदर्श पर ही हमारे सम्विधान के आदर्श निर्दारित किया गया है न्याय, सतंत्रता, सम्ता और बंधुता के ये संब्वेधानी आदर्श सभी विधायकों के लिए मार्ग दोशक सिधान्त होने चाहिए सद्यनते के बहुत पहले 1929 में बाल बिभाव को समाप्त कान्ये के महान उद्देशों के साथ एक कानुन सेंट्रल लेजिसलेटिव आसेंबिली दोरा पारित किया गया था मोहिला सोशक्तिकरण तो था समाजीक समावेश का ओ महत्तोपुण अधिनियम बोल चाल में सार्दा एक्ट के नाम से जाना जाता था क्यूंकि उसके प्रेरोणा स्री होरिविलास सार्दा थे स्री होरिविलास सार्दा राष्थान के निवासी थे स्वाधिन तक के बाद श्री मोहनलाल सुखाडिया से लेकार श्री भयरोशिंग सेखाबद जेसे जन सेवकों ने संविधानीक आदर्सों के अनुरुइप राज्यस्तर के कानून बनाने में तथा समावसियाग और कल्लान करी जो जनाओ को लागू करने में प्रभावी नेत्रुत दिया स्वावेशी विगास और जोनहीत में कार्य करने की इस पुरमपुरा में मोजबूत बनाना सुभी विधायों काका कर्तब्यों है मैं अपने बाणी को बिराम देने से पहले मैं सुभी मानोनियों को कहना चाहती हूँ मानोनियों हम सब केतने भाग्यसा लिए मुझे बताया गया ही एराज्य की जनसंख्या साथ करोर से ज़्यादा है जनप्रतिनिथी विधान सभा के जनप्रतिनिथी केवल 200 मानोनियों को जनप्रतिनिथी रुप में इस बिधान सभा को भेजते माननिय कभी एक बार, कभी दो बार, कभी तिन बार, कभी चार बार कि जिनदेगी बार बार जनता द्वरा प्रतिनिती बन कर इस सभा को आके सभामंडन करते हैं कि जंता कितना प्यार करते हैं इसलिए बार-बार आपने चाहती जंद प्रतिन जी को बार-बार इस विधान सभा को चुन के भेचते हैं कभी-कभी इतने प्रभावित होते हैं अपने नेता या अपने प्रतिनीधी का हार चीज को फोलो करते हैं कभी यह एश्टाइल उनके चाल-चलन-चेहरा उनके ड्रेस, कभी-कभी ऐसे मैंने देखी, जनता को के भी हाथ में बंधे हुए कलाई के कलोर का एक धागा को भी ओफोलो करते हैं, कितने प्यार करते हैं, आशा करते हैं, जिस चीज को माननिय विधायक के अध्यक्यों ने यहां जिगर करते थे, कि आजादी, प्रियम्बल का कुछ पंक्तिया, आजादी बलने का, अधादी, समाजिक आजादी, आर्थिक आजादी, सिख्छा लेने के आजादी, ए आजादी का दाइत, जन सधानों ने आपनी जन प्रदिनिदिको दिये, यह यूग एक कम्पूटर यूग है, यह यूग मोडर्न टक्नलोजी से चलता है, एक यूग था, जो जन अफ्रदिनिदी बिधान सुभा में क्या वलते हैं, कभी-कभी अपने पेपरों में ओ देखते हैं, कभी-कभी पेपर भी उनके तक पहुंचता नहीं था, लेकिन आज घार-घार तक यहां क्या चल रहा है, मेरे जन अफ्रदिनिदी जनता के लिए, मेरे परिवार के लिए, मेरे समाज के लिए, मेरे देश के लिए, मेरे राज्य के लिए, मोहिलाओं के लिए, जुगाओं के लिए, क्या काते हैं, और देखते हैं, समझते हैं, इसलिए मैं सभी जनव प्रतिनिधियां को गुजरिस करना चाहते हूं चाल चलन के साथ साथ आचार विचार को जनता के दिशा में जनता के लिए जनता के द्वारा कि हम आये हैं इसलिए जनता के देर देर लिए सोचना चाहिए और कि बोल हाम नुहें में नुहें में और मेरा को छोड़के हमारा होना चाहिए कि बोल में और मेरा सुचने से देश का या समाज का या राज्य का उन्नोती सायद नहीं होगा इसलिए हमेशा जन प्रत्निदी जन्ता के लिए राज्य के लिए सुचना चाहिए में और मेरा से उपर उठकार मेरा देश, मेरा जन्ता, मेरे लोग होना चाहिए मुझे लगता है आप सोब समझदार है आप यहाँ इसलिए बार-बार जुनता आपको जुनकाला भेजे हैं मुझे लगता है आने वाला दिन जो पिसो जो मुद्दा हमको पता है कि ए मुद्दा हम लोगों के आभी चाहिए निडवती आवार आभी का क्या जोरुरत है वत्तमान की जोरुरत जीजे का उसी हिसाब से नियोंबरानी का दाइत्यों जनता ने जनपतिनिधी को दिये है हार चीज है इसलिए में चाहूंगी कि आगे चल कर ये एक सुआई जेड ने नहीं कुआ किया लेकिन अपने खुद को पुछना चाहिए मैं किया किया हम क्या किया एक्स नहीं किया लेकिन मेरे मुझे दाइत तो दिया गया जनता ने मुझे दाइत तो दिये मैं किया किया म मिल के संगटित रुप में क्या कि मुझे लगता है आने वालब दीन ये राज था नाम नाम सुनकर मुझे दिल में एतने भावना आती है कि राजाओं के ये राज तंत्रो तो अभी नहीं याज लगतंत्रो है इसलिए मुझे चुना गया है मुझे परसेंटेज निकाला जाए तो मुझे पता नहीं कितने होगा साथ क्रोर और दो सो इतने भरोसा करते हैं मुझे लगता है भरोसा लाइक होना चाहिए में राज्तान के समगर विकास्त अथा राज्य के सभी निवासों के सरनीम भविष्यों की मंगल का मना करते हूँ राज्तान की विधान सभा के सभी सदस्यों जोनको इल्लाण और राज्यों के विकास के लिए निरन्त और कारियरत रहेंगे तो था संक्सद्य प्रणाणी के गरिमे को बढ़ाते रहेंगे इसी विश्वास के साथ मैं अपने बाणी को विराम देती हूँ जय हिन जय हारत जय राजस्ता माननी राष्टपति मोधय का रेदे की गहराईयों से आप